दिल कुछ भी कहने की कोशिश नहीं कर रहा है, वो बस यही सुनिश्चित करने की कोशिश कर रहा है कि शरीर के हर हिस्से तक खून पहुंचें। यह आपका दिमाग है जो अलग-अलग भाशाएं बोल रहा है। तो इससे पहले कि आप इस जीवन का किसी चीज में निवेश करें। आपको यह जरूर देखना चाहिए कि अगर मैं आज इसमें अपना जीवन लगाऊं। तो क्या 25 साल बाद भी यह मेरे लिए उतना ही महत्वपूर्ण होगा। क्या 50 साल बाद भी यह मेरे लिए उतना ही महत्वपूर्ण होगा। मेरे जीवन के अंत में अगर मैं मुढ कर देखूँ तो क्या मुझे इस पर गर्व होगा। या मुझे इस पर शर्म आएगी जो मैं अभी कर रहा। दिल से बस दो आवाजे आती हैं लबडब। परना ये बस दो आवाजें करता हैं। बाकी की सारी आवाजें आपके दिमाग से आती हैं। ये विचार की कुछ चीजें दिल से आती हैं और कुछ दिमाग से। ये बस एक उपमा हैं। लेकिन दुरभागे से कई लोग इसके शाब्दिक अर्थ को सच मानते हैं। एक समय था जब दुनिया के कई हिस्सों में, खासकर अरब में, अरब की चिकित्सा पद्दती का ये मानना था कि लिवर खून को पंप करता है, आपने शायद उर्दू कहावते सुनी होंगी, कलेजे के बारे में, क्या आपने सुनी हैं, क्यूंकि उनका मानना था कि लिवर ख ज्यादा जटिलंग है, दिल बस एक सरल पंप है, तो इसे अन्य जिम्मेदारियं मत दीजे, सिवाए लगातार खून पंप करने के और आपको जिन्दा रखने के, जब तक कि कोई इसे तोड़ ना दे, तो इंजिनेरिंग के आखरी साल की बात करें, तो मैं चाहता हूँ कि आप ये भाशा बदलें, क्यूंकि ऐसा हुआ, क्या मैं आपको एक जोग सुना सकता हूँ, आप इस बारे में काफी सीरियस हैं, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ, ऐसा हुआ, एक बहुत ही मशूर वैज्ञाने के एक दावत में गए, और उन्होंने बहुत अच्छे कपड़े नहीं पहने थे, वो बहुत साधारन लग रहे थे, तो जो महिला, उनके पास बैठी थी, उन्होंने उन पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया, क्योंकि वो नहीं जानती थी कि ये कौन है, लेकिन कुछ समय बाद बस विनम्र होकर कुछ बात करने के लिए, वो बोली, क्या मैं जान सकती हूँ, आप क्या करते हैं, वो बोले, मैं विज्ञान पढ़ रहा हूँ, वो बोली, अरे, वो तो मैंने दसवी कक्षा में ही पढ़ ली थी, तो ये सच नहीं है, आप इंजिनेरिंग के आखरी साल में नहीं है, शायद इस कोर्स का आखरी साल है, लेकिन इंजिनेरिंग का नहीं, क्यूंकि अगर आप अपने पूरे जीवन भी इंजिनेरिंग सीखें, और जब आप मर रहे होंगे सौ साल बाद, ठीक है? मैं उसे कम नहीं, सौ साल कर रहा हूँ सौ साल बाद जब आप मर रहे होंगे तो आप जानेंगे कि अगर आप लगातार सीखते रहे हैं तो भी आप इंजिनेरिंग के बारे में बहुत कम जानते हैं उस कम जानकारी से भी बहुत सी चीजे होती हैं, ये एक अलग बात है, तो इंजिनेरिंग के आखरी साल में मत रहिए, मैं जानता हूँ कि हो सकता है कोर्स खतम होने वाला हो, लेकिन इंजिनेरिंग का आखरी साल नहीं है, ठीक है? तो Engineering, मूल रूप से Engineering का मतलब है चीजों को वैसा बनाना जैसा हम चाहते हैं हां? जब हम कहते हैं कि ये इमारत अच्छे से बनाई गई है, हालांकि मैं ये नहीं कह रहा अगर हम ये कहें कि ये इमारत अच्छे से बनाई गई है या कोई वाहन अच्छे से बनाया गया है तो इसका मतलब ये है कि ये वैसा ही काम कर रहा है जैसा हम चाहते हैं इस धर्ती पर इंजिनेरिंग के कई नमूनों में से इंजिनेरिंग के कई नमूने हैं पेड एक जबरदस इंजिनेरिंग है, पहाड भी एक जबरदस इंजिनेरिंग है, क्योंकि ये लाखों सालों से खड़ा है, इसका मतलब है कि ये अच्छे इंजिनेरिंग होगी, है न, हाँ, कोई चीज जो लाखों सालों से खड़ी है, तो वो ज़रूर ही अच्छे से इंज ज्यादा जटिल है अब जटिल एंजिनेरिंग होने की वज़े से इस पर विशेश तरका ध्यान देना ज़रूरी है वरना इसे आप समझ नहीं पाएंगे अब इतना जबरदस्ट और जटिल हाइटेक मशीन मिलने के बाद मैं आपसे पूछता हूँ क्या आपने इस मशीन को इस्तिमाल करने के निर्देश पड़े है इतनी जबरदस्ट इंजिनेरिंग से बनी मशीन बिना इस्तिमाल के निर्देश के कैसे हो सकती है शायद वो आपके गले से लटकी किताब के रूप में ना आई हो जब आप पैदा हुए थे लेकिन संकेत तो जरूर है है ना कि इसका इस्तिमाल कैसे करना है क्या ये सच है कि कोई इंसान जो एथलीट जिमनास्ट या वैसा कोई होता है वो अपने शरीर का इस्तिमाल कई लोगों से बहतर तरीके से करना सीखता है हां ये सपश्ट है कि ऐसे लोग कम से कम शरीर की भौतिक इंजिनियरिंग के एक पहलू को चलाने के निर्देश ऐसा लगता है कि वो भौतिक पहलू के निर्देश को पढ़ चुके है क्या ये सच है कि कुछ लोग अपने दिमाग का दूसरों से बहतर इस्तिमाल कर पाते हैं तो शायद उन्होंने दिमाग को चलाने के निर्देश पढ़ लिये तो अब बात है दिल के और दिमाग के निर्देशों की देखिए समय ये है कि ज्यादतर लोगों में दिमाग के खिलाफ पूर्व धारणाए है मुझसे हमेशा ये प्रशन पूछा जाता है सद्गुरू मैं ध्यान करना चाहता हूँ लेकिन विचार आ रही है ये हर जगा पूछा जाता है मैं उनसे पूछता हूँ देखिए मैं आपको ध्यान करवाऊंगा और हम लिवर और किड्नी और दिल और हर चीज़ को रोग देंगे ठीक है नहीं सद्गुरू तो आप चाहते हैं कि ध्यान करते समय लिवर काम करे आप चाहते हैं आपकी किड्नी काम करे स्प्लीन काम करे, दिल काम करे मिला है, दिमाग का इतना विकास कुछी समय पहले हुआ है, अन्य प्रणालियों के मुकाबले, अगर किसी भी स्तंधारी को काट कर देखें, तो उन सभी में ये सभी हिस्से हैं, है न, जो भी अंग आप में हैं, उन में भी है, अगर आप एक मेंडग को भी काटें हैं, क्या बात पस यही है, बड़ा फर्क सिर्फ दिमागी विकास का है, जो हाली में हुआ है, हाली में होनी की वज़े से ज्यादतर लोग समझ नहीं पाए हैं कि इसे कैसे संभाले, तो इसे चलाने के निर्देश बहुत महत्वपूर्ण है, चलाने के निर्देश तब नहीं पड़ तो आप उसे चलाने के तरीके पहले तीन दिनों में सीखना चाहेंगे या फिर तीन साल बात जब आप उसे फैंकने वाले होंगे, पहले तीन दिनों में, है ना, तो ये जानना बहुत जरूरी है कि ये कैसे चलता है, ऐसा कभी नहीं हुआ, कि दिल ने कोई विचार या तेजनाओं से हुई कमी को मैनेज कर रहा है. दिल कुछ भी कहने की कोशिश नहीं कर रहा, वो बस कमी पूरी कर रहा है. आपको ज्यादा खून चाहिए, तो वो थोड़ी तेजी से पंप कर रहा है. ऐसा तब भी होगा, जब आप सीड़ियां चड़ते हैं. हाँ? जैसे प्रेम में होने पर सांसे फुलती हैं, वैसे ही सीड़ियां चड़ने पर भी फुलती है. हाँ या न, डर लगने पर भी कई लोगों के साथ ऐसा होता है. तो दिल कुछ भी कहने की कोशिश नहीं कर रहा. वो बस यही निश्चित करने की कोशिश कर रहा है कि शरीर के हर हिस्से तक खून पहुंचे तो यह आपका दिमाग है जो अलग-लग भाशाएं बोल रहा है आपकी मात्र भाशा क्या है? आपकी मात्र भाशा क्या है? तो जब आप दो तीन भाशाएं जानते हैं, तो कभी-कभी वो confused हो जाता है कभी वो अंग्रेजी में बोलता है, कभी आसमीज में, कभी किसी और भाशा में तो आपको लगता है कि अलग-लग लोग बोल रहे हैं दिल बोल रहा है, दिमाग बोल रहा है, नहीं विचार होते हैं और भावनाएं होती है लोग सोचते हैं कि ये दोनों चीजें अलग-अलग बातें बोल रही है वो अलग-अलग बातें नहीं बोल रही जैसे आपके विचार होते हैं, वैसे ही आप में भावनाएं पैदा होती हैं कि नी? फिलहाल अगर आप सोचते हैं कि ये धर्ती की सबसे शांदार व्यक्ति हैं अगर मैं बस ये सोचूँ तो मेरी भावनाएं उनके प्रती मधूर हो जाएंगी अगर मैं सोचूँ कि ये धर्ती की सबसे भयंकर औरत है तो मेरी भावनाओं में कडवाहट आ जाएगी हाँ या न मैं ये भयंकर है ऐसा सोचकर मधूर भावनाएं नहीं रख सकता मैं ये शांदार है ऐसा सोचकर कडवी भावनाएं नहीं रख सकता है की नहीं लेकिन आज मैंने सोचा कि ये सबसे शांदार व्यक्ति है और मुझसे मधूरता निकल रही थी, पर अचानक उन्होंने कल कुछ ऐसा किया जो मुझे पसंद नहीं है, मैंने सोचा ये भयंकर हैं, विचारों में तेजी होती है, वो बहुत जल्दी दिशा बदलते हैं, भावन भावनाएं अब भी मधूर हैं, क्यूंकि भयंकर होने में समय लगता है, सभी संघर्ष करते हैं, लेकिन भावनाएं कुछ समय बाद विचारों से मेल खाती हैं या नहीं, हलो, आज आपने सोचा कि ये शांदार हैं और मधूरता बह रही थी, कल उन्होंने कुछ किया जो आपको नहीं पसंद, आपने सोचा कि ये भयंकर हैं, विचार सपस्ट कह रहे हैं कि ये भयंकर हैं, लेकिन भावनाएं संघर्ष कर रही हैं क्यूंकि वो तेजी से मुड़ नहीं सकती, वो मुड़ने में समय लेती हैं, लेकिन एक हफते, दस दिन या दो महीने बाद, ये इस पर निर्भर करता है कि आप कितने गहरे स्तर पर जुड़े हुएं, कुछ समय बाद भावनाएं भी विचारों के बराबर आ जाती हैं, भावनाएं भी कहती हैं, हाँ वो भयंकर है तो उसके खिलाफ हो जाना चाहिए, तो ये दोनों अलग-लग भाशायन नहीं बोल रह है, एक तेज है और दूसरी की गती थोड़ी धीमी है, तो ऐसा लग सकता है कि वो अलग-लग भाशायन बोल रहे हैं, अगर सवाल ये हो कि आप करना क्या चाहते हैं, तो आपको स्पष्ट तरीके से सोचना चाहिए, ये बहुत जरूरी है, स्पष्ट सोचने का मतलब है कि प्रशन ये नहीं है कि मुझे ये कैसे मिलेगा, मुझे वो कैसे मिलेगा, क्या आपका जीवन आपके लिए कीमती है, मैं आप सभी से पूछ रहा हूँ, आपका जीवन क्या ये आपके लिए कीमती है, तो इस जीवन का किसी चीज में निवेश करने से पहले, आपको ये दे खून तो क्या मुझे इस पर गर्व होगा या मुझे इस पर शर्म आएगी जो भी मैं अभी कर रहा हूँ इससे फर्क नहीं पड़ता कि दूसरे लोग क्या कहते हैं लेकिन आपको ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए जिस पर आपको शर्म आए है किने लोग बहुत सी चीजे कहते हैं उससे फर्क नहीं पड़ता हर किसी की अपनी राय होती है ये उनका काम है लेकिन आपको कुछ ऐसा नहीं करना चाहिए जिस पर आपको शर्म आए है किने तब आप अपने ही खिलाफ हो जाएंगे कोई आपके खिलाफ हो जाए तो आप उन्हें छोड़कर कहीं और जा सकते हैं लेकिन अगर आप खुद के ही खिलाफ हो जाएंगे तो आपको हमेशे उसके साथ जीना पड़ेगा तो आपको यही चीज़ देखनी हैं किसी चीज़ से आपको पैसा मिलेगा किसी चीज से आपको आराम मिलेगा, बात ये नहीं है. आप जो काम करने का फैसला लेते हैं, क्या उससे आपको जीवन मिलेगा? जीवन मिलने से मेरा मतलब है, क्या आप बस जीवन चलाने की कोशिश कर रहे हैं, या आप इससे अपना जीवन बनाना चाहते हैं? ये महत्वपूर्ण है जीवन चलाना कोई मुद्दा नहीं एक कीड़ा, एक पतंगा, एक पंच्छी और एक जानवर सभी अपना जीवन चला रहे हैं है कि ने? ये उससे अपना जीवन भी बना रहे हैं लेकिन अपना जीवन तो निश्चित रूप से चला रहे है तो इतने बड़े दिमाग के होते हुए जीवन चलाना कोई मुद्दा नहीं है भोजन पाना कोई मुद्दा नहीं है जीवन चलाना कोई मुद्दा नहीं है सिर्फ एक ही समस्या है कि आप किसी दूसरे की तरह जीना चाहते हैं ये ना खत्म होने वाली समस्या है मैं जीना चाहता हूँ ये कोई समस्या नहीं है मैं आप की तरह जीना चाहता हूँ ये एक समस्या है तो ये जरूरी है अगर आप अपने जीवन को कीमती मानते हैं तो आपको ये सुनिश्चित करना चाहिए कि आप इससे एक शांदार जीवन बनाते हैं जो भी काम उस दिशा में ले जाए आपको वही करना चाहिए लेकिन जब आप आजपास के लोगों के दबाव में हैं कोई कहता है मैं अमेरिका जा रहा हूँ कोई कहता है मैं सरकारी नौकरी करूँगा कोई कहता है मैं ये करूँगा तो एक चीज जो आप सभी को जीवन में बड़े निरने लेने से पहले करनी चाहिए कि साथियों, प्रोफेसरों, माता-पिता सभी के दबाव से दूर हो जाएए बस तीन दिन से एक हफ़ते तक का समय अकेले बिताएं और इस पर ध्यान दें कि आप वाकई में क्या करना चाहते हैं दूसरे लोगों के दबाव के वज़े से नहीं ये जीवन क्या करना चाहता है वही कीजिए इससे फर्क नहीं पड़ता कि दूसरे लोग उसके बारे में क्या सोचते हैं